बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, this is Amna and today I am here with a new topic. आज का न्यू टॉपिक है bangladesh protest. Bangladesh में प्रोटेस्ट कौन कर रहे हैं? स्टूडेंट्स कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं, वजह क्या है? देखिए, ये जो वाक़या है इसको स्टार्ट हुए काफ़ी देर हो चुकी है, लेकिन मैं आज वीडियो इसलिए बना रही हूँ क्योंकि आज बहुत बड़ा एक इंसिडेंट हुआ है bangladesh की हिस्ट्री में। पंद्रह सालों से वहाँ पर हुकूमत करने वाली प्राइम मिनिस्टर shiekh haseena wajid मुल्क छोड़ के भाग चुकी हैं, इंडिया चली गई हैं, ठीक है। और पूरा मुल्क उनका इस टाइम आप समझो कि bangladesh is burning, but उन्होंने bangladesh को छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि भाई मैं रिज़ाइन करती हूँ, मुझसे इस तरह की सिचुएशन जो सी है वो टैकल नहीं हो रही है। थोड़ा सा आप लोगों को बताती जाऊँ कि bangladesh की इस टाइम सिचुएशन है क्या। इस टाइम bangladesh के बहुत बुरे हालात हैं, कर्फ्यू वहाँ पर लग चुका है, ठीक है। और इतने बुरे हालात हैं कि मतलब वहाँ पर कम्युनिकेशन ब्लॉकेड हुई हुई है, इंटरनेट मतलब कि इंटरनेट सर्विस वहाँ पर नहीं है, और थाउजेंड्स की तादाद में जो लोग हैं वहाँ पर ज़ख्मी हैं, ठीक है। और हंड्रेड्स में जो लोग हैं वहाँ पर वो मारे जा चुके हैं, उनकी आर्मी जो सी है वो रोड्स पर आ चुकी है। ऐसे हालात वहाँ पर। दूसरी दफ़ा, ठीक है, दूसरी दफ़ा मिलिट्री कर्फ्यू जो है वो डिक्लेयर हो चुका है bangladesh में, और मिलिट्री सिविल अनरेस्ट बहुत ज़्यादा है, ऑनगोइंग सिविल अनरेस्ट है, स्ट्रिक्ट किस्म का कर्फ्यू है ये, ट्रोप्स उनकी स्ट्रीट्स में हैं और बहुत ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं। अब इन सब का प्रॉब्लम है क्या भाई, क्यों उनकी प्राइम मिनिस्टर भाग गई हैं, क्या सीन है क्या? देखें, जो रीज़न है वो है quota system in government job. क्या कोटा सिस्टम इतनी बड़ी वजह वजह है कि भाई उनके प्राइम मिनिस्टर ने रिज़ाइन कर दिया? देखें, नो डाउट ये एक बहुत बड़ी वजह है। जब आप मेहनत करते हो और आपके पास नौकरी ना हो, आप मेरिट पर हो पर नौकरी ना हो, तो तब आपको उतनी ही तकलीफ़ होती है जितनी bangladesh के स्टूडेंट्स को अब हो रही है। bangladesh इस टाइम एक ऐसा मुल्क है जहां पर सरकारी नौकरी की अच्छी खासी पे है, और सरकारी नौकरी जो सी है वो बहुत अहम समझी जाती है, जिस तरह पाकिस्तान में समझी जाती है। और अब मसला क्या है, ठीक है, मसला अंडरस्टैंड करने के लिए हमें जाना पड़ेगा हिस्ट्री में। नाइनटीन सेवेंटी वन की बात है। नाइनटीन सेवेंटी वन में पाकिस्तान से अलग हो गया bangladesh, ठीक है, मतलब कि ईस्ट एंड वेस्ट पाकिस्तान एक दूसरे से हो गए अलग। अब उस वक्त एक पार्टी थी, awami party, ठीक है, जिसको कौन लेकर चल रहे थे, शेख मुजीबुर रहमान लेकर चल रहे थे। और जब bangladesh अलग हुआ है, ठीक है, तो फिर उसको किसने लीड किया, शेख मुजीबुर रहमान ने लीड किया।
अब इस टाइम इनकी जो प्राइम मिनिस्टर हैं shiekh haseena wajid, ये भी awami league party का एक हिस्सा है, ठीक है। मतलब उसको हेड थी, उसको उसके मतलब इनकी जो पार्टी थी वो कौन सी थी, awami league थी। ये बात क्लियर होगी, याद रहे कि इनकी पार्टी का नाम क्या awami league party है। अब उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लड़ने वाली जो फैमिलीज़ थीं, नाइनटीन सेवेंटी टू में ये डिसाइड हुआ bangladesh में कि भाई वो फैमिलीज़, वो फ्रीडम फाइटर्स जो कि bangladesh की जंग आज़ादी में उन्होंने अपना रोल बहुत अच्छा परफॉर्म किया, उन्होंने अपनी जान जो सी थी वो लगा दी, जान ख़तरे में डाल दी और पाकिस्तान से bangladesh को अलग किया, उनकी फैमिली मतलब उनको, सिर्फ उनको, ठीक है, क्या मैं बात कर रही हूँ कि सिर्फ उनको क्या मिलेगा, सरकारी नौकरियों में फ़िक्स कोटा मिलेगा। ये चीज़ डिसाइड हुई नाइनटीन सेवेंटी टू में, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि दोबारा फिर से एक ऑर्डर आता है गवर्नमेंट का और वो कहते हैं कि भाई जो फ्रीडम फाइटर्स थे, मतलब कि वो लोग जो लड़े थे bangladesh की जंग आज़ादी में पाकिस्तान के ख़िलाफ़, ना कि सिर्फ उनको बल्कि आगे उनकी जो औलादें हैं अब उनको फ़िक्स एक कोटा जो है वो दिया जाएगा जॉब्स में। फिर उसके बाद ऑर्डर आता है कि भाई अब जो उनके ग्रैंड चिल्ड्रंस हैं, मतलब उनके जो पोते पोतियाँ हैं, उनको भी जो कोटा है उनका फ़िक्स रखा जाएगा गवर्नमेंट जॉब में, ठीक है। ये बात होगी क्लियर, ठीक है। यहाँ तक तो आगे समझ, यहाँ तक हो सकता है स्टूडेंट्स एक्सेप्ट भी कर लें कि हाँ ठीक है, अगर इसी को लेके चलना है तो ठीक है। लेकिन हुआ क्या है कि स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि भाई करप्शन हो रही है इस चीज़ में, कि मतलब हमें नहीं पता कि उनके पोते पोतियाँ मज़ीद आगे कौन हैं। मतलब वो कहते हैं कि बहुत से ऐसे लोगों को भी आप करप्शन करके नौकरियां दे रहे हैं जो एक्चुअली में उन फ्रीडम फाइटर्स से कोई ताल्लुक़ नहीं रखते हैं, मीन्स कि करप्शन हो रही है और हमारा हक जो है वो लिया जा रहा है, ठीक है। अभी मैं आपको एक तस्वीर दिखाती हूँ ज़रा, let me show you कि क्या कोटा सिस्टम है उनका। एक मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा था, ओके ये देखिए स्क्रीनशॉट आपके सामने है। ये हंड्रेड परसेंट फ़र्ज़ करें कि आपके पास जॉब्स हैं bangladesh में, इसमें वन परसेंट जो जॉब्स हैं वो फिज़िकल जो डिसेबल लोग होते हैं उनको दे दी गई हैं, ठीक है। उसके अलावा जो let me highlight forty four percent जो सी जॉब्स हैं वो आपको मेरिट बेस पे मिलेगी, only forty four percent. Thirty percent जो जॉब्स हैं वो आ, मतलब फ़िक्स कर दी गई हैं किसके लिए, फ्रीडम फाइटर्स के लिए, उनके बच्चों के लिए और उसके आगे उनके ग्रैंड चिल्ड्रंस के लिए। टेन परसेंट जो जॉब्स हैं वो बैकवर्ड जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके लिए फ़िक्स कर दी गई हैं, टेन परसेंट जो सी वो वुमन के लिए फ़िक्स कर दी गई हैं और फाइव परसेंट जो सी माइनॉरिटीज़ के लिए फ़िक्स कर दी गई हैं, ठीक है। मतलब कि अगर आप लोग सारा देखें तो तकरीबन कोई फिफ्टी सिक्स परसेंट जो आपको जॉब्स मिलेंगी, ठीक है, वो मतलब कि कोटा सिस्टम ने फिक्स की हुई हैं और सिर्फ चौवालीस परसेंट जो सीटें हैं, ठीक है, वो किसको मिलेंगी, मेरिट की बेस पर मिलेंगी। यही चीज़ एक्सेप्ट नहीं हो रही है वहाँ के स्टूडेंट्स के लिए। उनको ऐसा लगता है कि भाई ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, हमें हमारा हक मिलना चाहिए। और इसमें हुआ क्या, उन्होंने प्रोटेस्ट स्टार्ट किए। अच्छा, ये जो अब प्रोटेस्ट हो रहे हैं ना, इस तरह के प्रोटेस्ट जो उनसे थे वो दो हज़ार तेरह में भी bangladesh में हुए, दो हज़ार बारह दो हज़ार तेरह में भी bangladesh में हुए थे। इस बात को आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। अच्छा, और इसके अलावा दो हज़ार अठारह में भी ऐसे एहतजाज हुए जिसके नतीजे में shiekh haseena wajid ने ये फाइनली डिसाइड ली, मतलब एक डिसीजन ले लिया कि इस कोटा सिस्टम को मैंने ख़त्म करना है, ठीक है। उन्होंने कोटा सिस्टम ख़त्म कर दिया। लेकिन उसके बाद रिसेंटली एक अदालती फ़ैसला होता है और उसके तहत, उस फैसले के तहत दोबारा से इस कोटा सिस्टम को बहाल कर दिया जाता है, जिससे एक नई एहतजाजी तहरीक शुरू हो जाती है जो अभी भी जारी है, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को समझ आ चुकी है। अब देखिए वहाँ पर हो क्या रहा है। शुरू शुरू में ये जो प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ था ये बहुत बहुत ज़्यादा पीसफुल एक प्रोटेस्ट था, ठीक है। लेकिन आहिस्ता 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 ये मतलब कि you can say that it expand into broader civil disobedience, ठीक है, और एक बहुत वाइडर मूवमेंट जो सी थी उसमें कन्वर्ट हो गया, एक तहरीक में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। और उन्होंने डिमांड्स शुरू कर दी गवर्नमेंट के आगे। कोटा सिस्टम के अलावा उन्होंने कहा कि भाई हमें एक कम्प्रीहेंसिव गवर्नमेंट रिफॉर्म चाहिए, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने कहा कि भाई हमें ट्रांसपेरेंसी चाहिए, हमें अकाउंटेबिलिटी चाहिए, मतलब हमें पूरी की पूरी अकाउंटेबिलिटी दे awami party, ठीक है। उसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई awami party ने जिन जिन फ्रीडम फाइटर्स के ग्रैंड चिल्ड्रन को नौकरियां दी हैं, हमें उस सब की ट्रांसपेरेंसी चाहिए, ठीक है। अब इसके आ, मतलब कि रिस्पॉन्स में जो इनकी प्राइम मिनिस्टर थी वो किस तरह के वर्ड यूज़ करी थी, कि वो कह रही थी कि भाई अगर हम फ्रीडम फाइटर्स के ग्रैंड चिल्ड्रन को नहीं देंगे नौकरियां तो फिर हम किसको देंगे, ये जो प्रोटेस्टर्स हैं ये एक्चुअली में टेररिस्ट हैं। तो इस तरह के वर्ड्स यूज़ कर रहे थे। और स्टूडेंट्स का क्या कहना था, स्टूडेंट्स कह रहे थे कि भाई हम यूनिवर्सिटीज़ के नॉर्मल लोकल आम मतलब कि रहने वाले स्टूडेंट्स हैं, हम कोई टेररिस्ट नहीं है और हमारी डिमांड बिल्कुल ठीक है। अगर आप लोग कोटा सिस्टम ख़त्म करके मेरिट की बेस पर सबको लेकर आएँ, ठीक है, तो हमें इस चीज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, मैं आपको ये भी बता दूं कि भाई जब इस तरह के protests होते हैं ना, तो जो ओपोनेंट्स पार्टीज़ होती हैं ना, अपोजिशन पार्टीज़, वो भी इसमें ज़रा अपना रोल प्ले करती है और यहाँ पर भी यही हुआ है। अवामी लीग के ऑपोजिशन में जो पार्टी थी उसने भी यहाँ पे अपना रोल प्ले किया, जिसकी वजह से ये जो आ, पूरा का पूरा जो प्रोटेस्ट है ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हुआ है, ठीक है। और आहिस्ता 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 देखते देखते ये जो सिचुएशन थी ये एस्केलेट कर गई, ठीक है, जिसकी वजह से क्लैशेस हुए, ईंटों का इस्तेमाल हुआ, लाठियों का इस्तेमाल हुआ, आंसू गैस का इस्तेमाल हुआ, पुलिस के साथ उनके क्लैशेस हुए, ठीक है। नंबर ऑफ़ कैजुअलिटीज़ जो सी थी वो बढ़ती गई बढ़ती गई और intensity of the dissatisfaction and unrest among the protesters increased increased and increased। और इस टाइम भी अगर आप लोग न्यूज़ चैनल ऑन करें तो उसमें आपको नज़र आएगा कि स्टिल वहाँ पे बहुत ज़्यादा अनरेस्ट है, वहाँ पे कर्फ्यू लग चुके हैं, ठीक है, और स्ट्रीट्स में उनके ट्रॉप्स हैं। तो इस तरह के वहाँ पे हालात हैं, स्कूल कॉलेजेस हर चीज़ वहाँ पर बंद हो चुकी है, पूरा का पूरा निज़ाम जो है वो धड़ा मतलब कि बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो चुका है, ठीक है। और इवन के मज़ीद प्रोटेस्टर्स कह रहे हैं कि भाई हम लोग मज़ीद dhaka जो कि कैपिटल है स्टिल वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हम यहाँ पे मज़ीद प्रोटेस्ट जो से हैं वो करेंगे, ठीक है। अब स्टूडेंट्स डिमांड क्या कर रहे हैं, वो स्टूडेंट्स जो से हैं वो कहते हैं कि ठीक है ख़वातीन के लिए, माइनॉरिटीज़ के लिए, मज़दूर अफराद जो से इनको आपने कोटा दिया है, ठीक है दे दिया। कहते हैं कि जो वन थर्ड परसेंट एक तिहाई हिस्सा जो आप लोग फ्रीडम फाइटर्स की फैमिलीज़ को अब देना शुरू हो गया, हमें वो एक्सेप्ट नहीं है, ठीक है। तो अब स्टूडेंट्स कहते हैं कि भाई मेरिट की बेस पर होनी चाहिए, पचास फ़ीसद नौकरियां जो सी हैं वो कोटा होल्डर्स को नहीं दी जा सकती हैं, कभी भी इस तरह से एक स्टेट नहीं चलता है, ठीक है। तो ये उनकी डिमांड्स हैं। So still this problem ongoing. और अब जबकि उनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो वहाँ से भाग चुकी हैं, तो पूरा का पूरा मुल्क जो है वो इस टाइम उनकी आर्मी के हवाले है और आर्मी चीफ जो है वही फैसला करेंगे। वही कह रहे हैं कि भाई हम लोग बहुत जल्द इंटरिम गवर्नमेंट जो सी है उसको हम लोग इंट्रोड्यूस करवाएंगे, ठीक है। और इवन कि इंटरनेशनल अटेंशन भी इस इशू ने बहुत ज़्यादा ली है। Besides all these, United Nations Security Council की जो अथॉरिटी है उन्होंने भी एक पैगाम bangladesh भिजवाया है कि भाई इस तरह की आ, मतलब फोर्सफुली आप प्रोटेस्टर्स को नहीं रोक सकते हैं, आप निगोशिएट करें, उनसे ज़रा तहम्मुल से बैठ कर बात करें, ठीक है। बट स्टिल वहाँ की सिचुएशन जो उनसे वो बहुत ही इस टाइम ख़तरनाक होती जा रही है। If you have any question, do write your question in comment section below and hit the like and subscribe button if you haven't yet. मिलते हैं नेक्स्ट हॉट इशू के साथ। अंटिल then मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून्ड एंड अल्लाह हाफिज़।